कि दोस्तों हमने कल पढ़ात पिछले वीडियो में हमने पढ़ाता गण और घनाग आज हम पढ़ेंगे बेलन और संकु बेलन और संकु देखो दोस्तों बेलन एक आयताकार आकरती को लेकर कि एक वुजय को हमने इस्तिर रख और और बाकी वुजय को जब हमने घंड़ाया तो मारे पास बेलन नाखत हुआ इस परकार की आकरति बेलन की पार्वान की होती है आयत की एक वुज्जा जिसे हम आधी करेंगे तो उसकी रेडिस हमारे पास आजाएगी यनि बेलन का आधार बेलन का आधार वर्तागार हो जाएगा हमारे पास और बेलन की तिर्जी आओगी हमारे पास आर पर लिए जो साइड होगी आपने अएत की एक साइड वह उंच्ट ही का खाम करेगी तो बेलन की उंच्ट ही क्या पाश्च हो जाएगी तो दोस्ता आप परष्ट्य शहतरफल हो परस्ट्य शत्रफल दो परकार करेप ग्याद कर सकते हो हुआ एक इसका वक्त्रक्रश्ट होता है raising काई जानते हो टू प्वाई और एपटा इसके आधार की परिधी हो जाएगी और उसा इसे गुना परोगे तो वक्त्रक्रक्रश्टoken इसमें क्या होता है बेलन के दो आदा वर्तागार होते थो दो वर्तों का सिब्सक्राइब सब्सक्राइब को जोड़ेंगे हमारे पार संपोण बेलन का आज शहत्र पर आ जाएगा इन दोनों में से देखो हमने दो और पाई और कॉमन ने लिया और प्लस एच रह जाएगा पीछे तो इसका वास्तिक फर्मुला क्या हो जाएगा संपोण पर शहत्राइब का तूपाई आर प्लस एस कि वह तक देखो को पुरागों आपको भी आपके बेलं के फर्मुले हो जाएगे एक इसमें बेलं का आयतन भी ग्याद करने का फॉर्मुला लिख सकते आप बेलं का आएथम आप किसी भी ठोशा करते का इस ग्याद करते हो मैंने आपको बताये ता कुछ सही का गुणा करोगे तो आप एक बास बेलन का आयतन आ जाएगा यहां तक किसी को प्रावर्म हो तो आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में आगे देखों हम बेलन के चुत्रों के आधार पर कुछ स्वाल करेंगे आजआन से स्वाल होंगे पहली में इसके बाद अम इसका रुपांदल भी देखेंगे परला स्वाल है एक बेलन का एक बेलन की तिर्जिया आधार की तिर्जिया Mozart की तिर्जिया तिर्जा साथ सेंटीमेटर तता उसकी उंचाई तता उसकी उंचाई दस सेंटीमेटर है तो बेलन का बेलन का वक्र परष्टि सेतर पल तता आयतन ग्याद करो कर दोस्त encode कहार आपसे पीलेड़ की तीर्जा देरकी आपको साथ सेंटीमेटर और मेरन की उंचाई आफ दे देर फिर चेंटीय याद की आपको 10 cm अभी मैंना आपको फार्मुला लिगा था वक्कर परष्टिय शैतरफल बेलन का वक्कर परष्टिय सैतरफल बेलन का वक्कर परष्टिय सैतरफल 2πrs इसके अंदर मान दगदो आप r का मान 7 cm s का मान 10 cm रको 2π का मान आप सभी जान देवा 22 वटा 7 उना r का मान 7 cm उना s का मान 10 यहारत कोई प्रावलम यह दो गो 7 से 7 कट गए बाकी क्या गुणा कर दो 22 दुना 47 गुणा 10 समालिस का गुणा आप 10 से करोगे तो आपके पास 460 cm स्क्वाइर आपके पास बेलन का वक्कर परष्टिय सैतरफल आ जाएगा आगे देखो दोस्तों इसका हम आयतन ग्याद करेंगे प्रेट का आयतन अब फर्मुला लिगवाया था मैंने थोड़ी देर पहले पाई आप इसक्वाइर है मान रख दो पाई का मान 22 बटा सांट आर का मान आर स्क्वाइर साथ गुणा साथ और एसका मान 10 जोस्तों यहां भी साथ से साथ कर रहे हैं और 22 साथ आ एक सोपन आगे लागे देखो हम आयतन गयात करेंगे दोस्तों वकर प्रश्ची सेत्रपल से अर्चोर साड़ी सथांडिमेल इसकार आपके पास आयतन गयात करने के लिए देखो वापस देखते हैं लंका यह वही सवाल है आयतन कि आयतन का फारूला आपने लिक्ता अभी बेलन का आयतन P-R-square-S P-R-S-S-Pai का मान आप सभी जानते हो 22 बटा 7 होता है बटा आर आर का मान वह स्वाल में दे रहे रहा है साथ सेंटीमिटर स्कौयर है तो दो बार गुणा और S आप क्योंच है 10 सेंटीमिटर आपको शाल में लिख्या है अब देखो इसमें साथ से साथ कट रहा है बाइस साथ आ एक चो सौपन होते हैं इसमें कैलिकुलिशन आपको ध्यान जगनी पड़ेगी यह फॉर्मुले वैक्स स्वाल है सारे इसके फॉर्मुले याद है उसके बाद कैलिकुलिशन आपको आनी चाहिए गुणा दस एक आपके बाद क्यूबब गया देखो दोस्ताओं ज्यादा लंबा किसी के वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा लिए चंकुका टॉपिक का मगरी वीडियो में लेगनगा आतन्स बनद्रास्तों साथ सेंटिमेटर क्यूब आपके पराप्त हो गया धन्यवाद गोश्ताओ